आप देख रहे हैं दोस्तो आज हम बात करेंगे मेटाबॉलिक पैनल टेस्ट का ऐसे टेस्ट जो ऐसी चीज़े चेक कर सकते हैं जो आपके शरीर में मेटाबॉलिजम में प्रॉब्लम तो नहीं है आपके अंदर और इसके बारे में आपको समझना जरूरी है कि कि आपके शरीर की बाड़ी के केमिकल बैलेंस और मेटाबॉलिजम जो है उसके बारे में जानकारी मिलती है इस मेटाब्लिक टेस्ट और आपके शरीर किस प्रकार से खाने पीने को एनर्जी को प्रोसेस करेगा, उस चीज को हम बोलते हैं, metabolism metabolism है खाने पीनों को energy को यूज़ करना और जो आप खाते हो वो store होना या वो glucose में convert होना fat का बनना इस पे डिपेंट करता है आप मोटे हो रहे हैं पदले हो रहे हैं इस पे बहुत कुछ डिपेंट करता है आप energy यूस कर पा रहे हैं या नहीं आप बहुत जादा ठक रहे हैं आपको एनरजी महसूस नहीं हो रहे हैं आपको कमजोरी महसूस हो रहे हैं इन सब चीज़ों पर बहुत फर्क पड़ता है तो यह टेस्ट बहुत ही इंपोर्टन है Metabolic Test में क्या क्या आता है Glucose Test किया जाता है कि आपके शरीर में Glucose एक मेन सोर्स आफ एनरजी है Calcium टेस्ट किया जाता है जो आपके शरीर का सबसे important mineral है most important mineral आपके शरीर के हडियों में calcium होता है आपने सुना होगा लेकिन calcium आपके नसों की functioning के लिए nerve conduction के लिए मास पेशी के contraction relaxation के लिए heart के functioning के लिए बहुत ज़री है आपके अंदर sodium, potassium, carbon dioxide और chloride का electrolytes का level कैसा है यह बहुत ज़रूरी है जो control करता है आपके body के अंदर acid base balance को और control करता है कि आपके शरीर के सारे जो दर्वाजें है गेट्स है वो खुलेंगे कैसे खुलेंगे तो बहुत इंपोर्टन चीज है hydration maintain करने के लिए एक एक चीज इन elements पे इन चीजों पे डिपेंड करती है बन ब्लड यूरिया नाइट्रोजन और क्रियाटिनी यह वेस्ट प्रोडक्स हैं जो आपके खून से निकलते हैं आपके kidney द्वार इसके टेस्स से भी पता चलता है कि आपकी kidney सही से काम कर नहीं मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्स बाहर निकलेंगे कि नहीं निकलेंगे इने खाना बनने के बाद कच्रा बाहर फेक पाओगे कि नहीं बेसिकली सम्टिंग लाइक वहांना कच्रा हो जाएगा सोचो किजन का क्या हाल होगा सेंगे शोओ यह जो टेस्ट हो गए इन में यह सारे टेस्ट इनकलूड होते हैं ग्लूकोस कैल्सियम क्यांशियम कोटाशियम करभन डाक्सइड महलें क्रिया और नाइटोजन और एब्लशंट मिलके हम भी सबम्स्ट होता है उसके अंदर आपके किद्नी फंक्शन आपके यह र्गूलर टेस्ट में जन्रल हेल्च चेक अपसर में पकड़़ लिए जाते हैं, कई बार ने से लिये प्लूप हे नियुआ हैं किको कुछ इंद इस Sebश्यग उRadम है किट्नी घूनीई मा कुरूनिक हे उसमें उनको यह सारे टेस्ट करां अनुसरी अभिसली ilia जाता है बलड लीया जाता है बलड लेनी के बाद में आपका टेस्स किया जाता है कई बार आपको फास्टिंग लखने अने प्रफट करने के लिए भी बोला जा सकता है यह ऑप्छंव होता है कर gmot और उसके complications में कुछ हो सकता है ऐसे की चीजों के लिए और टेस्टों की ज़रत पड़ती है diagnose करने के लिए कि भी आपको क्या हो रहा है अगर आपके इन चीजों के बारे में abnormal test आ रहे हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें आगे evaluate करना जरूरी है इसी तरह से comprehensive metabolic panel भी आता है जिसमें यह सारे टेस्ट के साथ और भी टेस्ट होते हैं उनमें protein levels, liver enzymes जिसमें और भी पता चलता है कि आपका liver सही से काम कर रहा है कि नहीं कर दा है क्योंकि liver एक important part है आपके metabolism को के अंदर आपके food metabolism के अंदर, digestion के अंदर so comprehensive metabolic panel, liver function, kidney function plus all these things are included so comprehensive में क्या आएगा glucose, calcium, albumin उसमें आएगा albumin एक protein है जो आपकी kidney से बनते हैं इसमें 14 अलग अलग चीजे होती है और sodium, potassium, carbon तो रहे गए, total protein, alkaline, phosphatase, alanine, transaminase and aspartate transaminose भी जो different enzymes हैं जो liver से बनते हैं, bilirubin जो है वो एक waste product है जो आपके liver से बनता है और बाकी kidney function का बन क्रियाटिन तो खोगा है ये आपके liver kidney दोनों function को बताता है, blood sugar levels को देख सेता है आपके electrolyte imbalance के साथ साथ आपको monitor कर सकता है, कोई दवाईयां अगर आपको देने हैं दवाईयों का कोई side effect तो नहीं है, उन चीजों को भी ये monitor कर सकता है तो ये सारी चीजों को भी ये monitor कर सकता है, तो ये सारी चीजों बहुत ज़रूरी है फिर आपका proper इलाज किया जा सकता है, आपको बीमारी क्यों है, आप मोटे क्यों है, वो सब देखा जा सकता है I hope आपको समझ आया, please share this video, subscribe नहीं कर लीजेगा, take care, I'll see you next time, bye bye